अखंड मंथन के संसार भर के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और अब कोरोना से जुड़ा दो शुभ समाचार। एक ये है कि भारत ने क्या प्रगति की है कोरोना वैक्सीन को बनाने में, और दूसरा ये कि एक देश ने तो कोरोना की वैक्सीन भी तैयार कर ली है और ये देश भारत का मित्र देश है। किंतु पहले बात भारत की, तो भारत में 30 से अधिक वैक्सीन विकास के विभिन्न चरणों में है एवं कुछ को तो परीक्षण के लिए तैयार कर लिया गया है। कुछ वैज्ञानिकों ने ऐसी रिपोर्ट पीएम मोदी के समक्ष मंगलवार को प्रस्तुत की जब वे इस संबंध में एक बैठक कर रहे थे। पीएम मोदी ने कोरोना वैक्सीन एवं इससे जुड़ी औषधियों की समीक्षा की। बैठक में यह भी बताया गया कि 30 से भी अधिक भारतीय वैक्सीन पर काम हो रहा है, जिनमें से कुछ का ट्रायल किया जा सकेगा। इसी तरह दवा की श्रेणी में भी चार प्रकार की दवाओं पर कार्य हो रहा है। इसके अतिरिक्त पौधों के अवशेषों से भी कुछ उत्पादों की भी वायरस विरोधी गुणों के लिए जांच की जा रही है। समीक्षा के दौरान प्रधानमंत्री ने कहा कि जिस प्रकार सभी क्षेत्र के विशेषज्ञ मिलकर कार्य कर रहे हैं और आपसी तालमेल बिठाकर चल रहे हैं, उससे वो दिन दूर नहीं जब कोरोना वैक्सीन बनाने में भारत सर्वप्रथम स्थान पर पहुंच जाए। पीएम मोदी ने हैकाथन प्रतिस्पर्धा के माध्यम से सफल युवा उद्यमियों को दवा एवं वैक्सीन के स्टार्टअप के लिए भी प्रेरित करने की बात कही। पीएम मोदी ने यह भी कहा कि जिस प्रकार से वैज्ञानिक एवं युवा प्रतिभाएं आपातकाल में देश के सामने आई हैं, यदि ऐसे प्रयास आगे भी चलते रहे तो विज्ञान के क्षेत्र में भी एक भारत श्रेष्ठ भारत बन सकता है। और अब दूसरा शुभ समाचार भारत के मित्र देश इजराइल से है। इजराइल के रक्षा मंत्री नफ्ताली बेन्नेट के अनुसार उनके देश ने कोरोना वैक्सीन बनाने में सफलता पा ली है। ये वैक्सीन कोरोना वायरस को शरीर के अंदर ही अंदर समाप्त कर सकती है। साथ ही साथ इस वैक्सीन के प्रयोग से शरीर के अंदर कोरोना वायरस को फैलने से भी रोका जा सकेगा। कहा जा रहा है कि इजराइल के डिफेंस बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट ने ये कोरोना वायरस का टीका बनाया है। आपको बता दें कि इजराइल का ये बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट जैविक और रासायनिक अस्त्र शस्त्र बनाने के लिए जाना जाता है। इजराइल का डिफेंस बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट दक्षिणी तेल अबीब से 20 किलोमीटर की दूरी पर नेस जियोना में स्थित है। दावा यह है कि ये लैब धरती के काफी अंदर स्थित है और यहां खतरनाक जहर और वायरस बनाए जाते हैं। उनका प्रयोग इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद अपने शत्रुओं को मारने के लिए करती है। इस लैब के ऊपर से किसी भी विमान को उड़ान भरने की अनुमति नहीं है। साथ ही साथ लैब के दरवाजे बम प्रूफ बनाए गए हैं ताकि इसको किसी भी प्रकार की कोई हानि ना पहुंचाई जा सके। इजराइल फिलहाल इसका पेटेंट कराने की तैयारी में जुटा है। इसी के बाद इसका व्यावसायिक उत्पादन आरंभ हो जाएगा। तो दर्शकों, ये था शुभ समाचार भारत के मित्र देश इजराइल की ओर से, और भारत में 30 वैक्सीन पर जो कार्य चल रहा है उसकी रिपोर्ट हमने आपको दे दी। संभावना ये है कि यदि इजराइल ने इसका व्यावसायिक उत्पादन आरंभ किया तो इसकी सबसे पहली खेप भारत को ही मिल सकती है। तो धन्यवाद हमारे इस प्रसारण को देखने के लिए। बने रहें अगले घंटे में कुछ और शुभ समाचार।